अयोध्या में चुनाव हार गई भारती जनता पार्टी वहां समाजवादी पार्टी चुनाव जीती अयोध्या की राजनेतिक परिस्थतियां तेजी से बदली लेकिन दोस्तों अब अयोध्या को लेकर जो खबर सामने आई है वो बेहद चौकाने वाली है इंडियन एकस्प्रेस ने एक स्टोरी की है इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी है उस स्टोरी की जो हेड्लाइन है सबसे पहले आप उस हेड्लाइन को पढ़िए मैं आपको पढ़कर भी सुना देता हूँ और आप स्क्रीन पर भी उस खबर को पढ़ सकते हैं अरवनाचल जेपुटी सीम टू चीफ औफ यूपी स्पेशल टास्क फोर्स ब्रजभूशन्स एमपी सन्टू पॉलिटीशियन्स एक्क्रोस पार्टी लाइन्स रश्टू राइड आयुद्या भूम आयुद्या में जमीन खरीदने के लिए एक ऐसी होड देखने को मिली उस पर एक इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट इंडियन एक्सप्रेस ने की है इंडियन एक्सप्रेस का ये दावा है अपनी इस ख़बर में इस रिपोर्ट को किया है श्यामलाल यादव ने उनका दावा है कि पच्चीस सो से जादा रजिस्ट्रियों को देखने के बाद ये खुलासा हुआ है और ये इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट सामने आई है कि आयोध्या में जब मंदिर निर्माल के फैसले को सुईकृति मिली सुप्रीम कोट की यानि नवंबर 2019 का जो वक्त था तब से लेकर मार्च 2024 के बीच काफी तेजी से जमीने खरीदी गई और बाहर के कई लोगों ने आकर आयोध्या में जमीने खरीदी इनमें कई नौकर हैं अरौनाचल प्रदेश के डेपटी सीम और बीजेपी के नेता के दोनों बेटे हैं उत्तर प्रदेश के कई आईए सदिकारी हैं युपी ऐस्टी अफ के चीफ हैं समाजवादी पालटी और बीएसपी के भी कुछ नेता हैं बीजेपी के कुछ MLC हैं पूर्व सांसद ब्रजभूशन सिंग के बेटे जो अब सांसद बन चुके हैं करन भूशन हैं इन तमाम लोगों का नाम है जिनोंने आयोध्या में और उसके आसपास कई जमीने खरीदी ये जमीने खास तोर पर किन किन इलाकों में खरीदी गई वो भी मैं आपको बता हूँ और उसके बाद ये बताऊंगा कि जमीन खरीदने वालों की लिस्ट में कौन-कौन लोग हैं और किस तरीके से इसमें खेल किया गया दोस्तों इंडियन एक्सप्रिस ने अपनी इस खबर में बाकाइदा उन जगहों के भी नाम बताएं हैं जिन जगहों पर जमीन जमीने हैं इसमें आप देखेंगे कि आयोध्या जंक्षन के पास दुरगा गंज के पास महेशपुर के पास माजा के पास इसके अलावा राजेपुर के पास अकबर पुर रोट पर हरीपुर जलालाबाद में लखनव रोट पर सर्यू नदी के आसपास कोट सराय में माजा जमीने खरीदी गई है लेकिन इंडियन एक्सप्रेस की इस खबर में खबर का एक हिस्सा जो बहुत जरूरी है उसमें लिखा है यानी साथ सालों से सरकिल रेट में किसी तरीके का बदलाव नहीं हुआ जबकि सरकिल रेट आम तोर पर दोस्तों हर साल बदलता रहता है लेकिन यहां सरकिल रेट में किसी तरीके का कोई बदलाव देखने को नहीं मिला ये वो जमीन है जो अयोध्या के आसपास के 25 गावों में खरीदी गई है कुछ जमीन गोंडा के आसपास खरीदी गई है कुछ बहराइच में खरीदी गई है और अब मैं आपको वो बताता हूँ दोस्तों कि इनमें वो कौन-कौन लोग है जिनका नाम है दोस्तों इसमें नाम है अरुनाचल प्रदेश के डिप्टी सीम के दोनों बेटों चौकान सेंग मीन और आधित्य मीन का बीजेपी के पूर्व सांसद ब्रजभूशन शरन सिंग के बेटे और जो अब सांसद बन चुके हैं करन भूशन सिंग उनका भी नाम इसमें है यूपी स्टेफ के चीफ आमिताब यश की मा गीता सिंग यूपी ग्रह विभाग के सचिव संजीव गुपता की पतनी चेतना गुपता शिक्षा विभाग उत्तर प्रदेश के संयूग तिनिदेशक अरविंद पांडे और उनकी पतनी ममता इसके अलावा स्पी अमेठी अनूप सिंग के रिष्टिदार शैलेंदर सिंग यूपी के पूर्व डी जी पी यश्पाल सिंग प्रिंसिपल ऑफ पर्सनल आफिसर उत्तर मध्य रेलवे अनुराक्तर पाठी के पिता मदन मोहंतर पाठी यानि यह वो तमाम नाम हैं जिन्ह ने आयोध्या में जमीने खरीदी हैं अब दोस्तों आयोध्या में इस जमीन का जो मामला सामने आया है जो रिपोर्ट इंडियन एक्सप्रेस ने किये इस पर अखले शादव का भी पक्ष सामने आया है अखले शादव ने एक्सपर लिखा है कि जैसे जैसे आयोध्या की ज जमीन के सौदों का भंडा फोड हो रहा है उस से ये सच सामने आ रहा है कि भाचपा राज में आयोध्या के बाहर के लोगों ने मुनाफ़ा कमाने के लिए बड़े स्तर पर जमीन की खरीद फरोक्त की है भाचपा सरकार दौरा पिछले साथ सालों से सरकिल रेट ना बढ़ान इस्थानी लोगों के खिलाफ एक आर्थिक शड़ेंतर है इसकी वज़े से अर्बो रुपए के भूमी घोटा ले हुए हैं यहां आस्थावानों ने नहीं बलकि भूमाफियाओं ने जमीने खरीदी हैं इन सबसे आयोध्या फैजबाद और आसपास के छेतर में रहने वा और समिक्षा की मांग करते हैं दूसरी तरफ चले जाए लेकिन जैसे सच्चाई सामने आरही है सबसे बड़ा सबसे ज़्यादा जमीनों का काम करने वाला कोई अगर है तो भार्टे जिंदा पार्टी के लोग दोस्तों वैसे तो इस लिस्ट में काफी नाम है लेकिन जो बेहर जरूरी नाम है उनके बार को अलग करने वाली सर्यू नदी के पार महेशपुर में मंदिर से आठ किलो मीटर दूर तक्रीबन 3.99 हेक्टेर जमीन 3 करोड 72 लाक रुपए में खरी दी और 25 अप्रेल को उन्होंने 25 अप्रेल 2023 को 0.768 हेक्टेर जमीन 98 लाक रुपए में बेच दी ये अरवनाचल परदेश के जो उपमुक्हमंत्री हैं चौना मीन उनके दोनों बेटों ने किस तरह से जमीन की यहां खरीद फरोग्त की है उसका खुलासा इंडियन एक्सप्रेस में है और इसके बाद ब्रिजभूशन शरण सिंग के बेटे करन भूशन उन्होंने राम मंदिर से 8 किलो मीटर दूर महेशपूर में 0.97 हेक्टेर जमीन जनवरी 2013 में 1 करोड 15 लाक में खरीदी इसके बाद जुलाई 2023 में 635.72 वर्ग मीटर जमीन 60,96,000 में बेच दी UPSTF के प्रमुक एडिशनल DGP अमिताब यश अमिताब यश की मा गीता सिंग ने फरवरी 2022 से दो फरवरी 2024 के बीच महेशपूर, दुरगा गंज, मौ यदवनशपूर में मंदिर से तक्रीबन तक्रीबन ये जो तीनों इलाके हैं आट से बारा किलो मिटर की दूरी पर हैं, यहाँ पर 9.955 हेक्टेर कृशी योग्य भूमी चार करोड़ चार लाक में खरीदी इसमें से उन्होंने 16 अगस्त 2023 को महेशपूर में 0.505 हेक्टेर जमीन 20.40 लाक रुपे में बेच दी इसके अलावा यूपी ग्रह विभाग के सचीव संजी गुप्तम ने भी यहाँ पर जमीने खरीदी बेची हैं और इसमें तमाम नाम है, इसमें स्पी अमेटी अनूप सिंग का नाम है जिनके रिष्टेदारों यानी सस्राल के लोगों में शैलेंदर सिंग और मंजू सिंग ने मिलकर मंदिर से 9 किलो मिटर दूर दुरगा गंज में 20 लाक रुपे में 4 हेक्टेर जमीन खरीदी है इसके अलावा और जो तमाम नाम इसमें बीजेपी के विधायक अजे सिंग उन्होंने भी मंदिर से 8 किलो मिटर दूर उनके भाई कृष्ण सिंग और बतीजे सिद्धार सिंग ने महेशपूर में 47 लाक रुपे में जमीन खरीदी है इसके अलावा गोसाई गंज नगर पंचायत की अध्यक्ष लक्ष्मी जैस्टबाल ने जमीन खरीदी अमेटी जिला पंचायत के अध्यक्ष राजेश अगरहरी ने मंदिर से 10 किलो मिटर दूर 19 जून 2023 को 8 करोड 35 लाक में 0.79 हेक्टेर खेती योगी भूमी भी खरीदी है इसमें पूर विधायक जीतेंद्र कुमार बबलू ने भी जमीने खरीदी है समाजवादी पार्टी के पूर्व MLC राकेश राणा ने 25 लाक रुपए में यहां मंदिर से 9 किलो मिटर दूर जमीन खरीदी बीजेपी के MLC विनीच सिंग ने 80 लाक रुपए में सितंबर 2023 में मंदिर से 12 किलो मिटर दूर 2693 वर्ग मीटर जमीन खरीदी है यानि कि तमाम नाम इसमें हैं अडानी से लेकर लोड़ा तक तमाम व्यापारी वर्ग कॉर्पोरेट वर्ग के भी लोग हैं जिन्होंने जमीनी खरीदी हैं अगर अडानी गृप की बात करें तो पिछले साल 18 सितंबर को कमपनी ने होम क्वेस्ट इंफराज पेस नामक एक सहय कमपनी बनाई जिसने नवंबर और दिसंबर के बीच मंदिर परिसर से 6 किलो मिटर दूर माजा जाम थारा में 1.4 हेक्टेर से अधिक कृशी भूमी खरी दी है दा इनोवेटर्स ने जमीने खरी दी है करनाटक के सावर्थिया डेवलपर्स ने जमीन खरी दी है और इसके साथ साथ तमाम ग्रूप हैं त्रिवेंडी ट्रस्ट है ए बी एम महेश्वरी फाउंडेशन भारतवाज ग्लोबल इंफ्रावेंचर्स अवज सिटी डेव पीरिड में चार साल के इस पीरिड में खुब जमीने खरीदी हैं जमीने खरीदी भी गई हैं और बेची भी गई हैं और अब इंडियन एक्सप्रस की इस रिपोर्ट के सामने आने के बाद एक हलकम मच गया है